नमस्कार, स्वागत है आप सभी का History 360 चैनल में। मैं रवि कोलरिया, History लेक्चर राजस्थान से। आज के इस वीडियो में मैं रिव्यू करूंगा Jain एंड माथुर की पुस्तक आधुनिक विश्व इतिहास का, जिसमें 1500 ईस्वी से लेकर 2000 ईस्वी तक का इतिहास दिया गया है। हम बात करेंगे कि ये किन एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, UPSC वगैरह के लिए इसमें से आपको क्या पढ़ना चाहिए, क्या छोड़ना चाहिए, क्या अन्य एग्जाम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है। प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस यहाँ मेरे पास जो एडिशन है 2018 का, उसमें प्राइस यहाँ पर कट हुई है। मैंने 2018 में दीपावली के आसपास ये बुक खरीदी थी। अभी अमेज़न पर मैंने चेक किया था कि ये लगभग चार सौ साढ़े चार सौ रुपये के आसपास आती है। डिलीवरी चार्जेस मिलाकर 450 के आसपास है, कभी 20-30 कम ज़्यादा हो जाते हैं। और इंग्लिश हिंदी वर्जन में भी 30-40 रुपये का फ़र्क है। इंग्लिश वाली थोड़ी सी महंगी मिलती है कभी-कभी। तो यहाँ पर मेरे पास इसका 23वां एडिशन है अप्रैल 2018 का। इसकी पेपर क्वालिटी की बात करें तो पेपर क्वालिटी एवरेज ही है, ज़्यादा अच्छी नहीं है, लेकिन प्रिंटिंग ठीक है, पढ़ने में तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। पेपर क्वालिटी की बात ऐसी है कि 900 पेज की ये किताब है और 900 पेज की बुक में यदि पेपर क्वालिटी अच्छी इस्तेमाल की जाती तो यही बुक 700-800 रुपये में मिलती, तो इसीलिए पेपर क्वालिटी थोड़ी सी हल्के स्तर की है। अब इसकी विषय सूची दिखाकर मैं आपको बताऊंगा कि इसमें क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या आपको पढ़ना है, क्या आपको छोड़ देना है। इसकी विषय सूची की शुरुआत करते हैं यहाँ से। सबसे पहले कुछ अलग सी बातें दी गई हैं, जैसे शब्दावली, चयनित अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व, आधुनिक विश्व इतिहास की झलक, सुरक्षा परिषद में भारत। उसके बाद में मेन टॉपिक शुरू होते हैं, जैसे सबसे पहले पुनर्जागरण और प्रबोधन के बारे में जानकारी है। ये आप देख सकते हैं, ज़्यादा पॉइंट्स मैं बोलकर नहीं बताऊंगा, आप पढ़ेंगे तो आप जल्दी देख पाएंगे और वीडियो भी छोटा बनेगा। नीचे आधुनिक राजनीति के उद्गम है। फिर यहाँ पर एक नक्शा दिया गया है और संयुक्त राष्ट्र संघ के जो सदस्य देश हैं उनके बारे में थोड़ी सी जानकारी दी गई है। उसके बाद में अमेरिकी क्रांति तथा संविधान, इसमें बहुत सारे सब टॉपिक्स इसके नीचे ही लिख दिए गए हैं। फ्रांसीसी क्रांति तथा परिणाम देख सकते हैं आप। इसके बाद में औद्योगिकीकरण, बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स होंगे जो आप सोचते होंगे कि वो कहाँ गए, वो इनके सब टॉपिक्स में आप देख सकते हैं। थोड़ा स्लोली दिखाता हूँ, चलो मैं। उसके बाद में नेशन स्टेट सिस्टम है, ये जर्मनी इटली वाला सब इसमें आ जाएगा। साम्राज्यवाद तथा उपनिवेशवाद, क्रांति तथा प्रतिक्रांति, उसके बाद में विश्व युद्ध आ गए। उसके बाद में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में देखिए आपको क्या दे रखा है, शीत युद्ध। शीत युद्ध के बाद के टॉपिक्स ये जरूरी टॉपिक्स हो जाते हैं क्योंकि कई बार इसके बारे में हम बात करेंगे। चलिए अभी एक बार देख लीजिए आप।
उपनिवेशवाद का अंत तथा अल्प विकासशीलता, यूरोप का एकीकरण, सोवियत संघ का विघटन तथा एक ध्रुवीय विश्व, और इसके कुछ टॉपिक्स आपके दे रखे हैं। ला-, लास्ट में परिशिष्ट में कुछ महत्वपूर्ण संधियों की डेट्स वगैरह दे रखी हैं। उसके बाद में ये बता रखा है कि इसमें पोस्ट स्क्रिप्ट दे रखी है एक, और इसमें बहुत सारे जो मैप्स और चार्ट्स दिए गए हैं उनके बारे में जानकारी दी गई है। अब बात करते हैं ये इंपॉर्टेंट किन एग्जाम्स के लिए। ये जो प्रारंभिक में जो कुछ बातें दे रखी हैं, कुछ महत्वपूर्ण शब्दावलियाँ दे रखी हैं और कुछ महत्वपूर्ण लोगों के बारे में यहाँ पर जानकारी दे रखी है। ये गलतियाँ मेरे को जहाँ मिलती है वहाँ मैं कुछ ना कुछ ऐड कर देता हूँ, ताकि इससे जब वीडियो कभी बनाना पड़े, अभी तो मैंने world history कभी पढ़ाया नहीं है ऑनलाइन, लेकिन जब भी ऑनलाइन पढ़ाऊँगा मैं चैनल के ऊपर तो निश्चित रूप से ये बुक्स में जो मैं कट करता हूँ ये काम आएगा। अभी तो मैंने प्राचीन पढ़ाया है थोड़ा सा, इसके बाद आधुनिक पढ़ाया है। अब बात करते हैं, देखिए यहाँ से पहले चैप्टर की बात करते हैं, पुनर्जागरण और प्रबोधन वाले चैप्टर की। मेरे पास अभी दस बुक्स हैं और आप बार बार कह रहे थे कि इसका रिव्यू करो, इसका रिव्यू करो, और मैं बार बार टाल रहा था क्योंकि जब तक सभी बुक्स में अधिकांश बातें न देख ली जाएं तब तक BookReview स्टार्ट नहीं किए जा सकते। जैसे वो अलग बातें थी, जैसे महेश कुमार बर्नवाल और जो दृष्टि ias की वो शॉर्ट बुक्स थी, उनके बारे में अलग बात थी। लेकिन यदि आप नॉर्मन लोव से या दीनानाथ वर्मा से, इन प्रकार की पुस्तकों से या अरविंद भास्कर की बुक के साथ इनकी तुलना करवाना चाहते हैं और आप सही में ये जानकारी चाहते हैं कि कौन से एग्जाम के लिए कौन सी बुक इंपॉर्टेंट है, तो मुझे पढ़ने के लिए टाइम चाहिए, इसीलिए मैं लेट कर देता हूँ। तो ये सबसे पहले प्रबोधन दे रखा है। अब मैं इसमें आपको कुछ टॉपिक्स दिखा देता हूँ, फिर मैं बता देता हूँ राय। ये तो मेरे पास काफ़ी पहले से है, इसका पुराना वाला एडिशन भी मेरे पास हुआ करता था। इस बुक के बारे में तो मैं आपको एकदम सही तरीके से जानकारी पहले भी दे सकता था, लेकिन मैं वेट कर रहा था कि खास तौर से दीनानाथ वर्मा वाली जो पुस्तक है, शिव कुमार सिंह वाली, उस पुस्तक के बारे में मैं जानना चाह रहा था कि कैसी है। उसी उसी का मैं वेट कर रहा था और उसे पढ़े बिना मैं इसका रिव्यू नहीं करना चाहता था, इसीलिए नहीं किया मैंने इतने दिनों से। अब यदि बात करें UPSC के लिए, तो UPSC में द्वितीय विश्व युद्ध तक का जो बिंदु दे रखे हैं इसमें, और उसके बाद में यदि मैं बात करूं गुटनिरपेक्षता की या शीत युद्ध और सोवियत संघ के विघटन की, वो बातें अच्छे तरीके से दे रखे हैं। लेकिन इसके अलावा जैसे वियतनाम वाला मामला है, कोरिया वाला मामला है, या जो वेस्ट एशिया वाले पॉइंट्स हैं, वो पॉइंट्स इसमें ज़्यादा अच्छे तरीके से नहीं दे रखे हैं। तो यदि UPSC में history optional है तो मैं कहूँगा कि सेकंड वर्ल्ड वार तक का आप इससे पढ़िए, काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। उसके बाद के कुछ टॉपिक्स हैं वो तो या तो आप किसी दूसरी बुक से कवर कीजिए, जैसे नॉर्मन लो में अच्छे दे रखे हैं, या फिर उसको आप नेट वगैरह से कोई आर्टिकल पढ़ के उनसे कवर कीजिए कुछ टॉपिक्स को। बाकी उससे पहले के जो सारे टॉपिक्स हैं और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में भी गुटनिरपेक्षता और सोवियत संघ वाले जो पॉइंट्स हैं वो तो अच्छे दे रखे हैं, और मैं ये कहूँगा कि सबसे अच्छे दे रखे हैं इस बुक में। उसमें आपको कहीं भी कोई भी सोचने की जरूरत नहीं है। UPSC में history optional के लिए वहां तक के सिलेबस के लिए सबसे अच्छी ये बुक है। ये बात यहाँ पर खत्म हो जाती है, आपको किसी भी कुछ भी देखने की जरूरत नहीं है। इससे अच्छा विवरण history optional के लिए आपको कहीं भी नहीं मिलेगा।
अब बात आती है जीएस के लिए। जीएस के लिए भी निश्चित रूप से आप इसमें पढ़ सकते हैं, लेकिन हो सकता है जीएस के लिए आपको थोड़ा सा ज़्यादा लगे, तो उसके लिए मैं जो दूसरी बुक्स हैं उनमें से आपको कुछ बता दूंगा। लेकिन यदि आप जीएस के लिए पढ़ सकते हैं और काफ़ी लंबे समय से आपका तैयारी का प्लान है, यदि आप शॉर्ट टाइम में पढ़ना चाहते हैं तो नहीं पढ़ पाएंगे। यदि आपका लंबे समय से प्लान है तो आप निश्चित रूप से इस बुक से तैयारी कीजिए, इससे बेहतर तरीके से कहीं भी आपको लिखा हुआ नहीं मिलेगा। अभी तक मेरे सामने कोई ऐसी बुक नहीं आई है जिसमें इतने अच्छे तरीके से द्वितीय विश्व युद्ध तक की घटनाओं का वर्णन किया गया है। लेकिन जहां तक बात है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस वाले एग्जाम की, तो उसके लिए आपको इतनी बड़ी बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है 900 पेज की। मैं आपको ऐसी पुस्तकें भी बता दूंगा जो कि इससे कम साइज की हैं और इससे भी ज़्यादा फैक्ट्स को समेटे हुए हैं और परीक्षा में उनसे ज़्यादा प्रश्न आते हैं, जैसे Assistant professor के एग्जाम वगैरह के लिए, उनके लिए मैं आपको दूसरी बुक्स बता दूंगा। इस बुक को मैं रिकमेंड करूंगा कि यदि आप एमए कर रहे हैं या आप history ऑप्शनल के साथ जा रहे हैं या स्टेट civil services में किसी का history ऑप्शनल है, चाहे UPSC हो, स्टेट civil services हो, या जीएस के लिए भी आप निश्चित रूप से पढ़ सकते हैं यदि आपके पास पर्याप्त समय है तो। यदि आप पहले से तैयारी कर रहे हैं तो इस प्रकार की बुक से ही पढ़िए, ज़्यादा फायदा देती हैं ये। तो खास तौर से मेरा रिकमेंडेशन रहेगा इस बुक के लिए UPSC में history ऑप्शनल के लिए। Jain एंड माथुर की ये पुस्तक बहुत अच्छी है और मैं ये तो नहीं कहता कि मैंने सभी बुक्स पढ़ रखी हैं, लेकिन कम से कम 10 बुक्स मैं जानता हूँ जिनमें इससे अच्छा विवरण मौजूद नहीं है history ऑप्शनल के लिए। तो ये था मेरा रिव्यू Jain एंड माथुर की पुस्तक आधुनिक विश्व इतिहास का। history ऑप्शनल के लिए जहां पर डिस्क्रिप्टिव आंसर आपको देने होते हैं उसके लिए इसका अधिकांश पॉइंट इसके काफ़ी अच्छे दे रखे हैं और लास्ट के कुछ पॉइंट्स जो आपके सिलेबस में हैं वो आप नॉर्मल लो जैसी पुस्तक से या कोई और बुक मैं आपको बता दूंगा उससे पढ़ सकते हैं। और ज़्यादा अभी आप कहेंगे कि हमें आप कंफ्यूज कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। कुछ दिन में मैं इन सारी बुक्स के रिव्यू कर दूंगा, क्योंकि मैं डेढ़ दो महीने से पढ़ रहा हूँ, अब लगातार ही कर दूंगा मैं रिव्यू। उसके बाद में मैं इन सब बुक्स का एक कंपैरिजन लेकर आऊँगा, उसमें किन एग्जाम्स के लिए कौन सी इंपॉर्टेंट है वो आपके लिए बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। अभी के लिए मैं ये बता रहा हूँ history ऑप्शनल वाले इसको ले सकते हैं। Thank you.